A train 100 metre in length, एक ट्रेन है जो 100 मीटर है, 110 मीटर है, travel at 60 kilometre per hour, ये 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है। In what time will it pass a man, एक व्यक्ति को पार कर रही है, who is walking 6 kilometre per hour, उसकी स्पीड जो है वो, अ, 6 किलोमीटर पर आवर है, उसे वो कितनी देर में पार कर लेगी। तो देखिए जो व्यक्ति है जो जा रहा है उसकी डिस्टेंस तो कुछ होगी नहीं, तो यही लेंथ डिस्टेंस का काम करेगी। तो distance is equal to 110 metre, ये डिस्टेंस हो गई। अब देखिए स्पीड, स्पीड डायरेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर सेम डायरेक्शन में है, एक ही डायरेक्शन में जा रही है तो स्पीड माइनस हो जाती है, और अगेंस्ट अगर उल्टी डायरेक्शन में है तो ऐड हो जाती है। तो पहली बार अगेंस्ट में आप लिखिए, अपोजिट डायरेक्शन में है तो फर्स्ट पार्ट जो है अगेंस्ट में है, तो स्पीड जो बन जाएगी वो क्या बनेगी, 60 में से 6 माइनस हो जाएगा, 54 किलोमीटर पर आवर, और किलोमीटर को मीटर पर सेकंड बनाने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर पर सेकंड बनेगा। अब थ्री जा, तो ये मिल गया 15 मीटर पर सेकंड। ये आ गई स्पीड और ये आ गई डिस्टेंस। तो टाइम क्या हो जाएगा, time is equal to distance upon speed, 110 metre upon 15 metre per second. Second ऊपर चला जाएगा, ये मीटर मीटर कट हो जाएगा। अब इसको, अ, 5 से और कटेगा, फाइव थ्री जा और फाइव टू जा, टू जा twenty two upon three second. Twenty two upon three second में वो ट्रेन उस व्यक्ति को पार कर लेगी। लेकिन इसी क्वेश्चन में दूसरा पार्ट क्या कहता है कि दूसरा पार्ट ये कहता है कि अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में जाए साइकिलिस्ट, तो अब अपोजिट जाएगी तो स्पीड में फर्क पड़ेगा, डिस्टेंस तो इतनी ही कवर करनी पड़ेगी, तो स्पीड हो जाएगी, अ, उसी डायरेक्शन में, जैसे जिस डायरेक्शन में वो जा रहा था पहले जहां था उसका अपोजिट करना है, तो पहले उल्टी डायरेक्शन थी, जिधर ट्रेन थी उसके अपोजिट में था, अब जो है सेम डायरेक्शन अगर दोनों की है तो ये ऐड हो जाएगा 66 और फाइव बाई एटीन ये करिए तो जितने से कट सके 6 से देखिए कट रहा है ये, सिक्स थ्री जा सिक्स इलेवन, तो टाइम हो गया फिफ्टी फाइव अपान थ्री मीटर पर सेकंड, ये स्पीड आपको मिल जाएगी। इतनी स्पीड मिल गई, ये डिस्टेंस मिल गया। अब टाइम निकालना है कि कितनी देर में वो पार कर लेगी। Time is equal to distance upon speed. तो ये हो गया 110 मीटर अपॉन 55 मीटर और सेकेंड, ये सेकेंड हो गया, मीटर कट गया, ये टू जा होता है। तो केवल यहां पर स्पीड 55 थी और अपॉन थ्री, तो यहां थ्री भी होगा, थ्री सेकेंड। अब इसको कैंसिल करेंगे, टू जा हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स सेकेंड में ये ट्रेन उस व्यक्ति को पार कर लेगी जो उसी डायरेक्शन में जा रही है। धन्यवाद।